गुड मॉर्निंग बच्चों, सुप्रभात। फिर से हम लोग विज्ञान के अध्याय छः यानी जैव प्रक्रम के पुनरावृत्ति का भाग दो देखने आए हैं। तो चलो बच्चों, देखते हैं जैव प्रक्रम अध्याय को फिर से दोबारा संक्षिप्त में। जैसे कि हम लोग देखे थे कि जैव प्रक्रम यानी कि लाइफ प्रोसेस ऐसे प्रक्रम या क्रियाएँ हैं जो जीवित प्राणी को जीवित रहने के लिए ज़रूरी है और ऐसे बहुत सारे जैव रासायनिक क्रियाएँ हमारे शरीर के अंदर होते रहती है, जिसके चलते हम जीवित हैं या जिस प्रक्रिया के बदले या उसके बिना हम जीवित नहीं रह सकेंगे। हम लोग पिछले वीडियो में भाग एक में हमने पोषण और श्वसन के बारे में पढ़ा। इस वीडियो में हम लोग वहन और उत्सर्जन के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों, हम लोग बात करते हैं वहन यानी ट्रांसपोर्टेशन का। हमारे शरीर में मुख्य वहन का तरीका है रक्त। रक्त ही एक ऐसा माध्यम है जिसके माध्यम से शरीर का हर चीज़ एक जगह से दूसरे जगह पहुँचता है, चाहे वो ऑक्सीजन हो, चाहे वो कार्बन डाइऑक्साइड हो, चाहे वो पाचन के बाद पचाए गए खाना हो या उत्सर्जन के लिए जो वर्ज्य पदार्थ है या दूषित पदार्थ है जिसे हमें शरीर से निकालना है या हमारे हार्मोन्स हैं, सब इसी खून के माध्यम से शरीर में परिवहन होते हैं और जहाँ पहुँचना है वहाँ पहुँच जाते हैं। तो हमारे परिवहन जो है उस तंत्र में, मानव में जो वहन तंत्र है उसमें हम लोग देखते हैं कि उसमें क्या-क्या हिस्सा है। उसमें हम लोग देखते हैं कि आ, सबसे पहले हम लोग देखते हैं हृदय, जिसे हम पंप कहते हैं, और इसके साथ हम देखते हैं रक्त वाहिकाएँ यानी कि धमनी और सीरा, और इसके विभाजन के बाद सब विभाजित होते होते जब एकदम सूक्ष्म विभाजन विभाजित होके जो उसका शाखा है उसको हम लोग कहते हैं रक्त केशिका यानी कि कैपिलरीज। धमनी को हम लोग आर्टरीज भी कहते हैं और वेन्स को, सीरा को हम वेन्स भी कहते हैं। तो जो हृदय यानी कि हार्ट के बारे में अब हम लोग देखते हैं। तो हृदय एक पेशीय अंग है जिसकी संरचना हमारी मुट्ठी के आकार जैसी होती है। ये ऑक्सीजन युक्त रक्त और कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त प्रवाह के दौरान एक दूसरे से मिलने से रोकने के लिए एक कई कोष्टकों में यानी कि चेम्बर्स में बटा हुआ होता है, जिनका कार्य शरीर के विभिन्न भागों के रक्त को इकट्ठा करना है और फिर पंप करके शरीर के अन्य भागों में पहुंचाना है।
तो इसी सिलसिले में हम लोग देख रहे हैं कि हृदय में चार कोष्ठ होते हैं, दो बाईं ओर, दो बाईं ओर और दो दाईं ओर। ऊपर के दोनों कोष्ठ को हम कहते हैं अलिंद और नीचे के दोनों कोष्ठ को हम कहते हैं निलय। तो सबसे पहले हम बायां में हम देख रहे हैं बायां अलिंद, जिसे हम लेफ्ट एट्रियम भी कहते हैं, और नीचे हम लेफ्ट वेंट्रिकल यानी कि बायां निलय। और इस तरफ हम देख रहे हैं दायां अलिंद यानी कि राइट एट्रियम और नीचे दायां निलय यानी कि राइट वेंट्रिकल। तो इस तरह से जो ऊपर का अलिंद है वो पंप करके खून को नीचे के कोष्टक में भेजते हैं यानी कि निलय में भेजते हैं, और निलय से इसे फिर पंप करके रक्त को भेजा जाता है फुसफुस के तरफ और शरीर में। तो सबसे पहले हम लोग दायां साइड से समझना शुरू करते हैं कि ये दायां अलिंद है, इसमें रक्त आ रहा है शरीर के विभिन्न हिस्से से, महाशिरा से, शरीर के ऊपरी भाग के महाशिरा से और शरीर के निचले भाग के महाशिरा से। ये रक्त कैसा रक्त है? ये नीला रंग से दर्शाया गया है, ये अशुद्ध रक्त है यानी कि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड रहता है। ये रक्त सबसे पहले दायां अलिंद में आ रहा है, फिर अलिंद उसे पंप करके भेज रहा है निलय में, दायां निलय में, और दायां निलय इसको पंप करके इस फुसफुस धमनी के माध्यम से, फुसफुस धमनी के माध्यम से फुसफुस में यानी कि फेफड़े में भेज रहा है, ताकि ये खून फेफड़े में जाने के बाद, जैसा कि हम श्वसन में देखे थे कि फेफड़े में जाने के बाद इस खून से कार्बन डाइऑक्साइड फेफड़े के वायु कोष्टक यानी कि वायु कोश में चले जाएंगे और वायु कोश में जो सांसों से माध्यम से लिया हुआ ऑक्सीजन है वो उस रक्त केशिका जो उसको घेर के रखा है वायु कोश को, उसमें वो ऑक्सीजन को देंगे और वो ऑक्सीजन लेके वो शुद्ध जो रक्त है वो पहुंचेगा, लौटेगा किस तरफ? बायां अलिंद में। बायां अलिंद में ये लौटेगा और किसके माध्यम से लौटेगा? फुसफुस सिराए के माध्यम से। और इससे हम देख रहे हैं कि जब बायां अलिंद भर जाएगा तो बायां अलिंद से खून जो जाएगा बायां निलय में, और बायां निलय यानी कि लेफ्ट वेंट्रिकल जब भर जाएगा तब वो पंप करके खून को महाधमनी यानी कि एओर्टा में भेजेगा और ये एओर्टा से पूरे के पूरे शरीर में रक्त जो है वो संचारित होगी। तो इस तरह से हृदय जो है वो काम कर रहा है। अब हम लोग देखते हैं कि धमनी और शिरा में अंतर क्या है। धमनी और शिरा में ये अंतर है कि धमनी का काम है ऐसे साधारण तौर पे धम, धमनी में यानी कि आर्टरीज में शुद्ध रक्त रहता है और शिराओं में अशुद्ध रक्त। शुद्ध का मतलब है ऑक्सीजन वाला रक्त और अशुद्ध का मतलब है कार्बन डाइऑक्साइड वाला रक्त। तो फुसफुस धमनियों में सिर्फ़ एक ऐसा धमनी है जिसमें अशुद्ध रक्त रहता है और फुसफुस शिरा एक, एकमात्र एक ऐसा शिरा है जिसमें शुद्ध रक्त रहता है। इन दोनों के अलावा धमनी और शिरा में वो शर्तें लागू होती है। तब सवाल ये आता है कि हम तब इसे धमनी और शिरा क्यों कह रहे हैं? अगर ये उल्टा रक्त को वहन कर रहा है तो धमनी और शिरा का एक और परिभाषा भी है जो हृदय से रक्त लेकर बाहर जाता है उसे हम धमनी कहते हैं और जो बाहर से रक्त लाता है हृदय में उसे हम शिरा कहते हैं। इस परिभाषा से परिभाषित होने के बाद हम इसको फुसफुस धमनी कहते हैं और फुसफुस शिरा कहते हैं। हालाँकि इसमें रक्त का प्रकार उल्टा है। इस तरह से हम लोग देखें कि कैसे आ, हमारे अंदर हृदय का संरचना है। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जितने भी कशेरुक प्राणी है उसमें हृदय का संरचना ऐसा ही हो। जैसा कि हम मछलियों में देख रहे हैं, हृदय में दो ही कोष्टक है और हृदय में सिर्फ़ अशुद्ध रक्त ही है। ये अशुद्ध रक्त को पंप करके ये भेज रहा है गिल्स में और गिल्स से ये वापस आ रहा है ऑक्सीजन लेकर शरीर के हर एक हिस्से में और शरीर के हर एक हिस्से में इस्तेमाल होने के बाद फिर कार्बन डाइऑक्साइड लेके ये हृदय में आ रहा है। यानी हृदय में सिर्फ़ अशुद्ध रक्त ही रहते हैं, इसका हृदय में दो ही चेम्बर या दो ही कोष्टक होते हैं। इस क्योंकि ये पानी में रहता है, इसको उतना ऊर्जा का भी ज़रूरत नहीं है और शरीर का तापमान को एक जैसा रखने के लिए भी इसको ऊर्जा का ज़रूरत नहीं होता क्योंकि ये जल में रहता है। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं उभचर यानी कि एम्फीबियन, जिसमें हम मेढक को एक उदाहरण स्वरूप देख रहे हैं। ये जल में भी स्थल में दोनों में ही रहता है। तो इसमें ये जब जल में रहता है इसको ऊर्जा की कम ज़रूरत होती है, लेकिन जब ये स्थल में रहता है इसको ऊर्जा का थोड़ा ज़्यादा ज़रूरत होता है। ऐसे में इसका जो हृदय है ये तीन कोष्टक का है। ऊपर का दो अलिंद संपूर्ण तरीके से अलग है, लेकिन निलय एक ही है। तो इससे इसके शरीर में जो खून भेजा जाता है फुसफुस में, वो फुसफुस से उस परिशुद्ध होकर फिर हृदय में आता है, फिर खून थोड़ा बहुत मिल जाता है अशुद्ध रक्त से और ये मिश्रित रक्त को ही शरीर में भेजा जाता है और ये इसी से काम चला लेता है।
अब हम लोग देखते हैं कि सरीसृप सरीसृप में भी हम लोग देखते हैं कि इसमें चार चेम्बर तो है, लेकिन निलय में पूरी तरह से विभाजन नहीं है। तो इसमें भी खून थोड़ा सा मिल जाता है, अशुद्ध रक्त मिल जाता है और इसके शरीर में जो परिवहन होता है वो थोड़ा बहुत शुद्ध और अशुद्ध मिल के ही जाता है। तो इसीलिए चूँकि इसका निलय में पूर्ण विभाजन नहीं है, इसलिए इसे भी हम तीन कोष्टक वाला हृदय ही मानते हैं। फिर आते हैं हम लोग पूरी तरह से स्थलचर में, यानी कि जो जिसके रक्त में या जिसके शरीर का तापमान एक जैसा बना के रखना है और स्थल में इसको अलग अलग जगह पे घूम घूम के खाना पीना और अलग अलग काम के लिए ज़्यादा ऊर्जा की ज़रूरत है। इन प्राणियों के लिए शुद्ध रक्त का ज़रूरत ज़्यादा है, यानी ऑक्सीजन का ज़रूरत ज़्यादा है क्योंकि इसे ऊर्जा ज़्यादा चाहिए। इसलिए इसके हृदय में चार कोष्टक है और अलिंद और निलय दोनों जो है पूरी तरह से विभाजित है ताकि शुद्ध रक्त और अशुद्ध रक्त जो है वो पूरी तरह से अलग अलग रहे और शरीर में जो रक्त भेजा जाए वो पूरी तरह से शुद्ध हो ताकि उसे ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन मिल पाए। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं डबल सर्कुलेशन। डबल सर्कुलेशन में हम लोग देख रहे हैं जिसको हम लोग दोहरा परिसंचरण भी कहते हैं। हमारा हृदय रक्त को हृदय से बाहर भेजने के लिए प्रत्येक चक्र में दो बार पंप करता है और रक्त दो बार हृदय में आता है, इसी ही हम दोहरा परिसंचरण कहते हैं। जैसा कि हम लोग यहाँ देख रहे हैं इस चित्र में, शरीर से महाशिरा के माध्यम से जो रक्त है वो हृदय में पहुँचा और फिर यहाँ से ये गया फुसफुस में शुद्ध होने के लिए और फुसफुस से शुद्ध होने के बाद फिर ये वापस लौटा और फिर ये शुद्ध रक्त जो है वो शरीर के महाधमनी से होते हुए शरीर के हर हिस्सा में गया। तो इस तरह से हम देखें कि इसको दो बार ये हृदय में, एक बार शरीर से आने के बाद फिर से शरीर में जाने से पहले रक्त जो है हृदय में दो बार प्रवेश कर रहा है, एक बार दायां तरफ़, एक बार बायां तरफ़, एक बार हृदय से फुसफुस और फुसफुस से हृदय और एक बार हृदय से शरीर और शरीर से हृदय। इस तरह से दो परिसंचरण पथ है और दो बार परिसंचरण हो रहा है, इसीलिए इसको हम लोग दोहरा परिसंचरण या डबल सर्कुलेशन कहते हैं। अब हम लोग फिर से एक बार देख रहे हैं रक्त वाहिकाओं के प्रकार। जैसे कि हम यहाँ देख रहे हैं कि ये जो गुलाबी रंग या लाल रंग की जो वाहिका को दिखाया गया है, ये शुद्ध रक्त को ले जाने वाली हमारी धमनी है और जो नीला रंग का है, ये हमारे अशुद्ध रक्त को ले जाने वाली सीरा है। सीरा में हम लोग देख रहे हैं कि इसमें भल्ब रहते हैं, क्योंकि शरीर से जब अशुद्ध रक्त हृदय के लिए चल पड़ते हैं, कहीं ये वापस शरीर में आ ना आ जाए, इसको रोकने के लिए पश्चातगामी रक्त का वहन ना हो, इसको रोकने के लिए इसके अंदर भल्ब है। जबकि धमनी यानी आर्टरीज में खून या रक्त जो आता है वो हृदय के पंप करने से झटके से आता है, तो इसीलिए उसमें रक्त काफ़ी तेज़ी से आता है और झटके के साथ साथ आता है, जिसको हम पल्स के रूप में जानते हैं। और सीरा में रक्त जो है वो धीरे धीरे प्रवाहित होता है। दोनों जब विभाजित होते हैं तो धमनिका और इसमें इसके जिसे हम आर्टेरियोल और वेन्यूल्स कह रहे हैं, और इस जब सबसे महीन इसका जो विभाजन है उसको हम लोग कैपिलरी या रक्त केशिका के रूप में जानते हैं। अब ब्लड वेसल्स हमारे परिवहन को, परिवहन कार्य को संपन्न करने के लिए विभिन्न प्रकार की रक्त नलिकाएँ हैं। जैसा कि हम लोग अभी देखें, धमनी है, धमनी के उदाहरण में महाधमनी, फुसफुस धमनी, और सीरा जो है वो रक्त वाहिका है जो रक्त को शरीर के अन्य अंगों से हृदय तक लेके आती है, जैसे कि फुसफुस सिरा या महासीरा। केशिकाएँ जो है ये धमनी और सिराओं को आपस में जोड़ती है। इसके आवरण में सिर्फ एक कोशिका का स्तर ही रहता है और इसी के माध्यम से इसके अंदर से जो भी ये सामान को परिवहन कर रहा है वो विसरण के माध्यम से केशिका से अगल-बगल के ऊतक में तत्वों का विसरण होता है। अब हम देखते हैं रक्त केशिका। तो हमारे रक्त कोशिकाएँ यानी कि ब्लड सेल, हम लोग अगर बात करते हैं कि हमारे परिवहन तंत्र का, तो हम लोग परिवहन तंत्र में हम लोग परिवहन किस कैसे हो रहा है वो देख लिए, लेकिन परिवहन किसका हो रहा है उसके बारे में जब हम जानते हैं तो हम पाते हैं कि रक्त ही वो माध्यम है, उसी का परिवहन हो रहा है। तो रक्त के अंदर हम देखते हैं रक्त कोशिकाएं रहता है और प्लाज्मा रहता है। तो रक्त कोशिकाएँ जो है वो तीन तरह की है, डब्ल्यूबीसी यानी कि श्वेत रक्त कोशिका, और आरबीसी यानी कि लाल रक्त कोशिका, और प्लेटलेट्स यानी कि पट्टिका अणु।
श्वेत रक्त कोशिकाओं का काम है, ये हमारे शरीर में बाहरी तत्वों का संक्रमण से लड़ती है। लाल रक्त कोशिकाओं का कार्य है, ये मुख्यतः क्या करता है, हीमोग्लोबिन का बना होता है और जो रक्त को लाल रंग प्रदान करता है और हमारे श्वसन में जो ऑक्सीजन गैस हम लेते हैं, ऑक्सीजन गैस और कार्बन डाइऑक्साइड गैस, इन गैसों का ये वहन करता है। परिसंचरण में ऑक्सीजन के साथ युक्त होकर ऑक्सीजन गैस का वहन करता है। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि पट्टिका अणु पट्टिका अणु का यानी कि प्लेटलेट्स का क्या कार्य है। शरीर के किसी भाग से रक्तस्राव को रोकने के लिए प्लेटलेट्स कोशिकाएँ होती है जो पूरे शरीर में भ्रमण करती है और रक्तस्राव के स्थान पर रुधिर का थक्का बनाकर मार्ग को अवरुद्ध कर देती है और रक्त हमारे शरीर से ज़्यादा रक्त क्षय ना हो, इससे हमको बचाती है। प्लाज्मा यानी कि जो तरल पदार्थ है, रक्त कोशिका के अलावा जो तरल पदार्थ है वो उसे हम प्लाज्मा कहते हैं और ये रक्त कोशिकाओं के लिए एक माध्यम देता है। इसमें भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजनी वर्ज्य पदार्थ जो है वो घुले हुए विलीन रूप से ये वहन करता है। अब हम लोग देखते हैं रक्तचाप किसे कहते हैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि हृदय जो है पंप करता है, एक बार वो सिकुड़ता है, एक बार वो फैलता है और जिंदगी भर वो इसी तरह से काम करता है। जब वो सिकुड़ता है तब रक्त को वो झटके से हमारे धमनियों में भेजता है। उस समय धमनियों में हमारा रक्त का चाप बढ़ जाता है, जिसे हम सिस्टोलिक प्रेशर भी कहते हैं या प्रकुंचन दाब भी कहते हैं, जो हमारा है 120 मिलीमीटर पारा का। और फिर जब हृदय रिलैक्स करता है यानी कि फैलता है, जिसे हम शिथिलन दाब भी कहते हैं, अनुशिथिलन दाब, तो अनुशिथिल दाब जो है वो होता है 80। तो इसको हम लोग मापते हैं प्रेशर यानी कि रक्तचाप को नापने के लिए हम लोग जो मशीन का इस्तेमाल करते हैं उसे हम लोग नाम देते हैं स्पिग्मोमैनोमीटर। अब ये रक्त दाब जो है वो कितना होना चाहिए? रक्त दाब जो है वो स्वस्थ व्यक्ति में 120 बाय 120 बटा 80 होना चाहिए। जैसा कि हम लोग अभी देखें कि प्रकुंचन दाब यानी कि सिस्टोलिक प्रेशर और अनुशिथिलन दाब यानी कि डायस्टोलिक प्रेशर, एक जब हृदय संकुचित होता है और एक जब हृदय अनुशिथिल होता है, अनुशिथिलन में रहता है या रिलैक्स रहता है तब। तो एक सामान्य मनुष्य का रक्तचाप 120 मिलीमीटर पारा से 80 मिलीमीटर पारा होता है।
अब हम लोग देखते हैं लसिका तंत्र यानी कि लिम्फेटिक सिस्टम। रक्त के जैसा ही एक तरल पदार्थ है जो हमारे पूरे शरीर में एक परिवहन के माध्यम के रूप में मौजूद है, जिसे हम लसिका कहते हैं। ये इसका बनावट या इसका जो भी है वो रक्त के जैसा ही है, सिर्फ़ इसमें लाल रक्त कणिका और प्लेटलेट्स और कुछ ब्लड का, रक्त का जो कुछ प्रोटीन है वो इसमें नहीं होता है। तो ये मुख्यतः लिम्फ वेसल्स यानी कि लसिका वाहिका के माध्यम से ये वहन होते हैं और ये एक ही दिशा में वहन होते हैं कि हमारे शरीर से आ, ये पूरे जगह से ये इकट्ठा होके आखिर तक गले के पास ये हमारे महासीरा में मिल जाती है। और कुछ ऐसी जगह है जहाँ ये लिम्फोसाइट्स यानी कि लसिका कोशिका जो है वो आ, बनते हैं, मैच्योर करते हैं, जैसे कि thymus, spleen, bone marrow, lymph nodes, ये सब जगह में, या टॉन्सिल्स जो हमारे शरीर को प्रतिरक्षा या कोई भी आ, हमारे शरीर के अंदर कोई अगर इन्फेक्शन हो रहा है उससे भी हमें बचाता है। अब हम लोग देख रहे हैं पेड़ों में परिवहन। पेड़ों में परिवहन जो है संवहन मंडल के माध्यम से होता है, यानी कि जाइलम और फ्लोएम के द्वारा होता है। जाइलम जो है वो जड़ से लेके तना से लेके पत्तियों के सिरा, उपसिरा में भी, मध्य सिरा में भी रहता है। जाइलम जो है वो जल और लवण का मिट्टी से वहन करके पत्तियों तक पहुंचाता है और पत्तियों में जो भोजन बनता है वो पौधे के हर एक हिस्से में पहुँचाने के लिए है फ्लोएम मंडल। फ्लोएम मंडल के माध्यम से भोजन भेजा जाता है। जाइलम और फ्लोएम दोनों मिलके पेड़ों में परिवहन का काम संभालते हैं। जाइलम से पानी का ऊपर की तरफ़ जाने में बाष्पोत्सर्जन का भी बहुत बड़ा भूमिका है। बाष्पोत्सर्जन के चलते एक आकर्षण बल बनता है और जिससे पानी ऊपर की तरफ़ खिंचाता है। अब हम लोग देखते हैं उत्सर्जन। उत्सर्जन वो जैव प्रक्रम है जिसमें हानिकारक उपापचयी वर्ज्य पदार्थों का निष्कासन होता है। हम सबसे पहले देखते हैं एक कोशिकीय जीव जैसे कि अमीबा में उत्सर्जन कैसे होता है। यहाँ अपशिष्ट पदार्थों को शरीर के सतह से यानी कि कोशिका के सतह से ये जल में विसरित कर देता है। विसरण क्रिया के माध्यम से यानी कि डिफ्यूजन के माध्यम से ये शरीर के सतह से इसको निकाल देता है। बहुकोशिकीय जीवों में उत्सर्जन जो है वो थोड़ा जटिल होता है और इसे पूरा करने के लिए विशिष्ट।
अब हम लोग देख रहे हैं मानवों में उत्सर्जन। मानवों में उत्सर्जन में हम सबसे पहले देखेंगे उत्सर्जी अंगों का नाम। सबसे पहले हम देख रहे हैं वृक्क, मूत्रवाहिनी, मूत्राशय और मूत्र मार्ग। ये उत्सर्जी अंग यानी कि उत्सर्जन में ये भाग लेता है, इसीलिए हमें इसे उत्सर्जी अंग कह रहे हैं। ये दोनों है हमारे वृक्क और इससे निकलने वाले जो मूत्रवाहिनी है, ये दो हो गए मूत्रवाहिनी और ये जो थैली नुमा है वो है मूत्राशय और ये मूत्र मार्ग। तो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि दो जो वृक्क है वो हमारे सेम जैसे सेम के बीज जैसे देखने में आकार में लग रहा है और इससे इसमें रक्त जा रही है। रक्त हम देख रहे हैं धमनी और सीरा दोनों जा रही है। धमनी जो है वो रक्त लेके आ रही है हृदय से परिशोधित होने के लिए, यानी कि नाइट्रोजनस वर्ज्य पदार्थों का यहाँ परिशोधन हो रहा है और नाइट्रोजन वर्ज्य पदार्थ को यहाँ छोड़ने के बाद और साथ में इस्तेमाल होने के बाद काम करने के लिए इसे जो ऊर्जा चाहिए उसके लिए ऑक्सीजन भी यहाँ इस्तेमाल हो रहा है। तो नाइट्रोजन पदार्थों से तो साफ हो गया, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड वाला रक्त को लेके ये सीरा, वृक्क सीरा जो है ये वापस जा रहा है। और छानने के बाद, रक्त को छानने के बाद जो मूत्र बन रहे हैं वो मूत्र आ रहे हैं ये मूत्राशय में, और ये मूत्राशय जब परिपूर्ण हो जाते हैं, भर जाते हैं, तो ये मूत्र मार्ग के माध्यम से यानी कि यूरेथ्रा के माध्यम से ये खाली होते हैं। इस तरह से हम देख रहे हैं मानवों में उत्सर्जन आ, कैसे हो रहा है विभिन्न उत्सर्जी अंगों के द्वारा। अब हम लोग देखते हैं वृक्काणु यानी कि नेफ्रॉन। प्रत्येक वृक्क में जो निस्संदन होता है या फिल्टरेशन होता है वो एकक को हर एक उसमें एक एकक के द्वारा होता है। इसके एकक को हम यानी कि यूनिट को हम वृक्काणु कहते हैं यानी नेफ्रॉन कहते हैं। जैसा कि इस चित्र में हम देख पा रहे हैं वृक्काणु यानी कि नेफ्रॉन में हम सबसे पहले देख रहे हैं बोमन संपुट यानी कि बोमन कैप्सूल। इसके अंदर हम केशिका गुच्छ, जिसे हम रक्त केशिका गुच्छ या कैपिलरीज का बंच ऑफ कैपिलरीज जिसे हम ग्लोमेरुलस कहते हैं, इस गुच्छे में खून लेके जाने वाला है वृक्क धमनी और खून लेके वृक्क सीरा का शाखा है ये, और वृक्क सीरा का शाखा फिर जो है ये वृक्काणु का नलिकाकार भाग में इसको पूरी तरह से ये लपेट के रख रहा है और यहाँ फिर आखिर तक सब जगह से अवशोषण करने के बाद ये वृक्क धमनी बन के ये निकल रहा है। ये वृक्क सीरा के रूप में ये निकल रहा है। और ये जो मूत्र का बनना हुआ, ये बन के संग्राहक वाहिनी से होते हुए ये हमारे मूत्र मार्ग में जाता है, यानी कि पहले यूरेटर में, फिर हमारा मूत्र थैली में जाता है, फिर यूरेथ्रा से निकल जाता है। तो मूत्र जो बनते हैं वो तीन चरण में बनते हैं। सबसे पहले यहाँ निस्संदन यानी कि फिल्टरेशन हो रहा है। उसके बाद जो यहाँ पे फिल्ट्रेट आया, इसके अंदर बहुत सारा ज़रूरी चीज़ भी आ जाता है नाइट्रोजनस वर्ज्य पदार्थ के साथ साथ। उन ज़रूरी चीज़ों का यहाँ पे सिलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन होता है, यानी कि चुने हुए चीज़ों का ही हम वापस अवशोषण करते हैं और अवशोषण करके फिर हम इसे रक्त केशिकाओं में वापस कर देते हैं और इस तरह से ये पूरी तरह से अब अच्छे चीज़ों का जो हमारे लिए ज़रूरत है का चीज़ है वो अवशोषित होने के बाद ये वापस चला जाता है। तो अवशोषित पदार्थों में बहुत सारे ऐसे आयंस भी रहते हैं, लवण भी रहता है, जल भी रहता है और बहुत सारे ऐसे खाद्य पदार्थ भी रहते हैं जो अवशोषित हो जाते हैं। अगर वृक्काणु का नलिकाकार भाग को हम देखते हैं, उसे हम लोग इसमें देख रहे हैं, इसे तीन हिस्सा में हम देखते हैं। आगे का हिस्सा को हम कहते हैं पीसीटी, इस जगह को जो यू अंग्रेजी के यू अक्षर के जैसा है इसे हेनलेज लूप कहते हैं और ये आखिरी छोर को हम लोग डीसीटी कहते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि कभी-कभी संक्रमण के चलते या शरीर के कुछ खराबी के चलते कभी-कभी हमारा वृक्क जो है वो खराब हो जाती है। दोनों वृक्क खराब होने के बाद हमारे शरीर में उत्सर्जन ना होने के चलते शरीर के अंदर जहरीला रक्त जमने लगता है, जो हमारे मृत्यु का कारण भी हो सकता है। ऐसे रोगियों को एक सहारा होता है जिसे हम कृत्रिम वृक्क या अपोहन या डायलिसिस कहते हैं। इसमें हम देख रहे हैं कि इस उपकरण से सीरा के मार्ग है और यहाँ धमनी के मार्ग है। धमनी के मार्ग से एक पंप के माध्यम से खून को निकाला जा रहा है और खून को एक चयनित पारगम्य झिल्ली के बनी नलिका के अंदर से गुजारा जा रहा है, जिससे ये इसमें वर्ज्य पदार्थ जो है वो आज के बाहर के जो माध्यम है उसमें चला जाता है और उस माध्यम को हम क्या करते हैं, पर बदलते रहते हैं। यहाँ से अपोहन के लिए ताज़ा विलयन जाता है और इस्तेमाल के बाद ये विलयन, अपोहन के बाद ये विलयन इसमें एकत्रित होते हैं। इसमें वर्ज्य पदार्थ होते हैं। वर्ज्य पदार्थ जैसा कि यूरिया या अतिरिक्त लवण। और इस तरह से चयनित पारगम्य झिल्ली की नलिका से गुजरने के बाद, अपोहन के बाद रक्त जो है वापस सीरा मार्ग से शरीर के अंदर भेजा जाता है। ये इन, उन रोगियों में ही करवाया जाता है जिनका वृक्क जो है खराब हो चुके हैं पूरी तरह से, दोनों वृक्क, जिसे हम किडनी फेल्योर भी कहते हैं, तब ये कृत्रिम वृक्क जो है उस, उन लोगों के लिए ये सहारा होता है।